हाय एवरीवन, तो फ्रेंड्स फर्स्ट फरवरी 2019 को मोदी गवर्नमेंट की तरफ से उनके इस कार्यकाल का आखिरी interim budget पेश किया जा चुका है और फाइनेंस मिनिस्टर श्री पीयूष गोयल की तरफ से पेश किए गए इस interim budget की सबसे मेजर हाईलाइट रही सालाना 5 लाख रुपए तक की इनकम पर कोई भी Income Tax नहीं पे करना पड़ेगा। जैसे ही फाइनेंस मिनिस्टर ने इस मेजर हाईलाइट का ऐलान किया, सभी Income Tax पेयरों में खुशी की लहर दौड़ पड़ी। लेकिन कुछ समय बाद जब सही इंटरप्रिटेशन और डिटेल्स समझ में आई तो यह घोषणा केवल छोटे Income Tax पेयर्स के लिए खुशखबरी बनी, जबकि मीडियम और higher class of income tax payers को निराशा हुई। तो फ्रेंड्स, क्या सच में आपको सालाना 5 लाख रुपए तक की इनकम पर कोई भी Income Tax नहीं देना पड़ेगा? क्या इस बजट में Income Tax Slab के अंडर चेंजेस किए गए हैं? तो आइए इसी कंफ्यूजन और क्वेश्चन को क्लियर करते हैं हमारे आज के इस वीडियो में। फ्रेंड्स, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं Expert Infomedia. फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको हम बताना चाहते हैं कि फाइनेंशियल ईयर 2019-2020 के लिए इस interim budget में Income Tax स्लैब्स के अंडर कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। इसे कंफर्म करने के लिए आप स्क्रीन पर देख सकते हैं Finance Bill 2019, जिसे गवर्नमेंट की तरफ से इंट्रोड्यूस किया गया है बजट के दौरान लोकसभा में, जो कि एप्लीकेबल होगा फाइनेंशियल ईयर 2019-2020 के लिए। अगर मोदी सरकार फिर से आती है और इस interim budget को फाइनल बजट बनाकर पास करती है, तभी आप अगर इस Finance Bill के पेज नंबर 2 में आते हैं तो आप देख सकते हैं कि Income Tax Slab में कोई भी चेंजेस नहीं किया गया है। अभी भी आप अगर 60 साल से कम के इंडिविजुअल टैक्स पेयर हैं तो आपको 2.5 लाख रुपए तक की ईयरली टोटल इनकम पर कोई भी Tax नहीं देना पड़ेगा, जबकि 2.5 लाख से 5 लाख रुपए तक की इनकम पर आपको as it is 5% income tax देना पड़ेगा और 5 से 10 लाख रुपए तक की इनकम पर 20% Tax, और यदि टोटल इनकम 10 लाख रुपए से अधिक की है तो आपको 30% Tax पे करना पड़ेगा। और ठीक इसी तरह से सीनियर सिटीजन्स के लिए एप्लीकेबल Income Tax स्लैब्स में भी कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं। तो यह जो गवर्नमेंट 5 लाख रुपए तक की इनकम पर कोई भी Income Tax नहीं देने की बात कर रही है वह क्या है? फ्रेंड्स, आपको ध्यान में होगा फाइनेंस मिनिस्टर ने इस बजट के दौरान जब यह घोषणा की तब उन्होंने यह कहा कि ऐसे इंडिविजुअल टैक्स पेयर्स जिनकी एनुअल टैक्सेबल इनकम 5 लाख रुपए तक की है उन्हें फुल Tax Rebate मिलेगा। और फाइनेंस मिनिस्टर ने जिस फुल Tax Rebate की बात कही है वह है rebate under section 87A of the Income Tax Act, जिसमें प्रपोज किए गए Amendment को आप इस Finance Bill के पेज नंबर 8 में देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर सीधे शब्दों में कहें तो वे सभी पर्सन्स जिनकी एनुअल टैक्सेबल इनकम सभी डिडक्शंस जैसे कि 80C, 80D, वगैरह घटाने के बाद 5 लाख रुपए तक की है, उन्हें ही केवल कोई भी Income Tax नहीं देना पड़ेगा। अगर आपकी एनुअल टैक्सेबल इनकम सभी डिडक्शंस को लेस करने के बाद 5 लाख रुपए से अधिक की है, तब आपको Income Tax में Rebate अंडर Section 87A के अंडर कोई भी छूट नहीं मिलेगी। फ्रेंड्स, आइए इसे और अच्छी तरह से समझते हैं प्रेजेंटेशन और एग्जाम्पल के जरिए। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं दो सिचुएशंस दी हुई है, एक है प्रेजेंट सिचुएशन और एक बजट के बाद की सिचुएशन। जहां एट प्रेजेंट सिचुएशन में Rebate अंडर Section 87A के अंडर अगर आपकी एनुअल टैक्सेबल इनकम साढ़े तीन लाख रुपए की है तो आप पर बन रहे Income Tax पर अढ़ाई हजार रुपए तक की छूट मिलेगी, जबकि इस बजट के एप्लीकेबल होने पर आपकी एनुअल टैक्सेबल इनकम अगर 5 लाख रुपए तक की है तो आप पर बन रहे Income Tax पर अब आपको बारह हजार पांच सौ रुपए तक की छूट मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल, आपकी इनकम सभी डिडक्शंस के बाद 5 लाख रुपए की है तो आप पर बन रही बारह हजार पांच सौ रुपए की Income Tax लायबिलिटी इस नए Rebate अंडर Section 87A के अंडर छूट मिलने के कारण जीरो हो जाएगी। जबकि अगर आपकी एनुअल टैक्सेबल इनकम सभी डिडक्शंस को लेस करने के बाद पांच लाख दस हजार रुपए की है तो आप पर बन रही चौदह हजार पांच सौ रुपए की Income Tax लायबिलिटी पर कोई भी Rebate यानी कि कोई भी छूट नहीं मिलेगी, क्योंकि आपकी एनुअल टैक्सेबल इनकम 5 लाख रुपए को पार कर गई है। तो I hope friends आपको समझ में आ चुका होगा कि किन्हें 5 लाख रुपए तक की सालाना इनकम पर कोई भी Income Tax नहीं देना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है तो इसे जरूर से लाइक करें औरों के साथ इस वीडियो इन्फॉर्मेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करके उनकी भी इस कंफ्यूजन को दूर करें। So subscribe, press the bell button and stay tuned to our channel Expert Infomedia for more upcoming latest updates. Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।